बॉलिवूड एक्ट्रेस अमीशा पचेल के खिलाफ 10 लाख रुपे के चैक बाउंस होने मामले में शिकायद दर्ज की गई है यह मामला इंदोर की जीला अदालत में दर्ज किया गया है केस दर्ज होने के बाद अब इस मामले में 43 साल की अक्ट्रेस को अगले साल 27 जिन्वरी को अदालत के सामने पेश होने को कहा गया है इन दोर निवा से शिकायत करता नीशा चीपा के वकील दुर्गेश शर्मा ने शुकरवार को बताया कि प्रत्थम श्रेणी न्याइक मज़स्टेट मनेश भट ने अमेशा के खिलाफ उनकी मुवकलील की शिकायत की बुद्वार को दर्ज की गई यह शिकायत नेगोशियेबल इंस्ट्यूमेंट्स एक्ट की धारा 138 के तहट दायर की गई है उन्होंने बताया कि जे एम एफसी ने बुद्वार को शिकायत पर सुनवाई करते हुए सम्मन जारी कर अमीशा पटेल को अगाम 27 जनवरी को अदालत के सामने पेश होने के आदे मुवगिल से 10 लाख उर्पे कथित तोर पर उधार लिये थे वकील ने कहा उधारी का अदायगी के लिए अमीशा ने मेरी मुवगिल के नाम 10 लाख उर्पे का चेक जारी किया था यह चेक बैंक में जमा कराये जाने पर बाउंस हो गया क्योंकि फिल्म अभिनेतरी के खाते राजगराना और जोती गादन वोल्ड-class catering, centrally air-conditioned, lush green lawns, state-of-the-art lightning, a perfect venue for wedding, launching and parties, राजगराना और जोती गादन, a JBD Banquets Enterprise ऐसे ही लेटेश को बरे पाने के लिए बल इकन को क्लिक कर हमारी चैनल को लाइख, शेर और सब्स्क्राइब करें घंने वाल